All of you fix guideline platform पर आपका वेलकम. इस सेशन के अंदर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक आठ अध्याय नंबर दस राजस्थान की कला और संस्कृति के बारे में कंप्लीटली रिवीजन सेशन रखेंगे। और इस अध्याय के अंदर अपन जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे राजस्थान के प्रमुख दुर्ग, छतरियां, मंदिर और चित्रकला, ये सारी सारी चीजें अपन यहाँ कवर करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रमुख दुर्ग। दुर्ग है बूंदी का दुर्ग, और बूंदी का दुर्ग का जो निर्माण करवाया था वो करवाया था तेरह सौ चौपन ईस्वी में राव बरसी ने करवाया था। तो ये याद कर लेना, बहुत बार एग्जाम पूछा जा चुका है बरसी। और इसके अलावा यहाँ बूंदी दुर्ग के अंदर देखने के लिए दर्शनीय जो स्थल है वो है छत्रसाल, यंत्रशाला, बादल महल और अनिरुद्ध महल के भित्ति चित्रों को देखने को मिलता है। और बादल महल आपको पता है कुंभलगढ़ दुर्ग में भी है, ठीक है ना। आगे देखना लोहागढ़ दुर्ग, जिसका निर्माण भरतपुर के राजा जाटवंश राजा सूरजमल ने करवाया था। डिटेल से अपन चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि जिसमें जो भी चीज है वो डायरेक्ट अपन पढ़ेंगे, क्योंकि डिटेल से इसके अलग सेशन बनाएंगे, ठीक है। तो रणथंभौर दुर्ग जिसका निर्माण चौहान वंश के शासकों ने करवाया था और जिसका नाम जय सिंह था, ठीक है ना। तो ये भी याद कर लेना। और इस दुर्ग में नौ लाख का दरवाजा, हमीर महल, बत्तीस खंभों की छतरी और गणेश त्रिनेत्र मंदिर यहाँ स्थित है। तो ये इंपॉर्टेंट है यहाँ से, ये कई बार अक्सर पूछा भी जा चुका है कि गणेश त्रिनेत्र मंदिर किस दुर्ग में स्थित है। और <clears throat> इनके बारे में कई जलालुद्दीन खिलजी के भी कमेंटमेंट हैं, ठीक है ना। राजस्थान का पहला और जो शाखा हुआ था और इसी रणथंभौर दुर्ग में हुआ था। तो बहुत सारी डिटेल है वो अलग से पढ़ेंगे, ठीक है। तो पूरी डिटेल अपन नहीं पढ़ेंगे, जो किताब में है वो इतनी चीजें कवर करेंगे। जालोर दुर्ग जिसका निर्माण सोनगरा चौहान ने करवाया था और पश्चिमी अरावली श्रृंखला की सोनगिरी पहाड़ी पर खड़े इस दुर्ग के चार दरवाजे हैं और जिसका निर्माण दसवीं सदी में परमार राजाओं जिसमें धारवंश और मुंज ने करवाया था। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और कई बार अक्सर डायरेक्ट प्रश्न यहाँ से पूछा जा चुका है, धारवंश और मुंज ने करवाया। अब बात करें चित्तौड़गढ़ दुर्ग की, तो चित्तौड़गढ़ दुर्ग चित्रकूट पहाड़ी पर स्थित है और माध्यमिका नगरी के पतन के बाद सातवीं सदी में दुर्ग की नींव रखी गई थी और माना जाता है इसका जो निर्माण चित्रांगद मौर्य ने करवाया था। और यह दुर्ग मत्स्याकार पहाड़ी पर स्थित है, उनके सात प्रवेश द्वार हैं और प्राचीन तीर्थस्थल गोमुख कुंड है। और कुंभा ने कीर्ति स्तंभ बनवाया था, सैंतालीस फीट वर्गाकार व दस फीट ऊंचा है, एक सौ बाईस फीट ऊंचाई पर स्थित है।
के लिए नौ खंडों, यानी इसके जो कीर्ति स्तंभ कह सकते हैं, विजय स्तंभ कह सकते हैं, इनको नौ खंड है या नौ मंजिला है और इसे भारतीय मूर्ति मूर्ति कला का शब्दकोश कहा जाता है। और आपको पता है राजस्थान पुलिस का जो लोगो है ये कीर्ति स्तंभ या विजय स्तंभ का है। अगला दुर्ग है कुंभलगढ़ दुर्ग, जिसका निर्माण महाराणा कुंभा के प्रमुख शिल्पी मंडन के नेतृत्व में चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में निर्मित करवाया गया था। तो ये मंडन है ना, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो इसको याद कर लेना। और इस दुर्ग में नीलकंठ महादेव मंदिर और यज्ञ वेदिका के साथ की गई जैन मन, मन, मंदिर है। और जालीबाव की बावड़ी, ये याद कर लेना। मामा देव जो कुंड है यहाँ का फेमस, जिसे महादेव कुंड भी कहा जाता है, ये भी फेमस। और कुंभ स्वामी यानी विष्णु मंदिर यहाँ पे स्थित है। और इसके साथ साथ रायमल के पुत्र पृथ्वीराज का यहाँ पे स्मारक भी बना हुआ है, यानी यहाँ की छतरी भी है जो। इसके साथ दुर्ग का सर्वाधिक ऊंचा भाग यहाँ का है वो है कटारगढ़। तो यहाँ ये इनके चारों तरफ चौंतीस किलोमीटर लंबी दीवार भी है, जो विश्व की दूसरी सबसे लंबी दीवार भी कहा जाता है। तो इनकी जो जितनी भी डिटेल है वो सारी अपन बाद में एक्स्ट्रा चर्चा करेंगे। आमेर दुर्ग जिसका निर्माण मानसिंह ने करवाया था, वो हिंदू और मुगल शैली दोनों में ही निर्मित है। दुर्ग के प्रवेश द्वार गणेश द्वार पर जो शीला देवी की प्रसिद्ध मंदिर बना हुआ है, और शीला देवी का जो प्रसिद्ध जो मंदिर है ये जो बांग्लादेश से ये उठाकर लेके आए थे मानसिंह। अन्य दुर्ग देखिए, जोधपुर में मेहरानगढ़ दुर्ग, बीकानेर में जूनागढ़ दुर्ग और जैसलमेर में सोनारगढ़ दुर्ग, जिसे द गोल्डन फोर्ट भी कहा जाता है। अब प्रमुख मंदिर पढ़ लेते हैं मेवाड़ के। तो मेवाड़ के जगदीश मंदिर उदयपुर और सहस्त्रबाहु या सास बाहु मंदिर नागदा उदयपुर, ये भी बहुत बार प्रश्न में पूछा जा चुका है, ठीक है। और अंबिका मंदिर जगत ये उदयपुर में स्थित है। श्रीनाथ जी का मंदिर ये नाथद्वारा राजसमंद में स्थित है। श्री एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर, ऋषभदेव का जैन मंदिर ये उदयपुर में, और श्री चार भुजानाथ मंदिर ये गढ़बोर राजसमंद में स्थित है। तो ये याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ से प्रश्न बनते हैं। और अगला मारवाड़ के प्रमुख मंदिर, तो देलवाड़ा जैन मंदिर ये आबू पर्वत कह सकते हैं सिरोही में। रणकपुर जैन मंदिर ये पाली में स्थित है। और यहाँ के चौदह सौ चौवालीस आपको पता है खंभे खंबे हैं यहाँ पे, इसके लिए फेमस है। और किराड़ू का जो मंदिर है बाड़मेर में, इसे राजस्थान का क्या कहा जाता है, खजुराहो कहा जाता है। और खजुराहो जो मंदिर है मध्य प्रदेश में स्थित है। ओसिया का मंदिर ये जोधपुर में स्थित है और ओसवालों की यहाँ कुल देवी माना जाता है। हाड़ौती के प्रमुख मंदिर की बात करें तो हिंदू मंदिर बाडोली और रावत बाटा वैसे ये चित्तौड़ में आता है तो शिव मंदिर ये बड़देवरा बारह में स्थित है। और कस्बा मंदिर जी कोटा में स्थित है, ये बहुत बार आ चुका है। और कमलेश्वर महादेव बूंदी बूंदी में स्थित है। सूर्य मंदिर झालरा पाटन यानी झालावाड़ में स्थित है। तो ये भी बहुत प्राचीन मंदिर में आता है नाम इसका। ये राजस्थान का सबसे प्राचीन मंदिर कौन सा है? तो झालरा पाटन सूर्य मंदिर का नाम आता है। यानी क्योंकि ये आ, कह सकते हैं इसका शिलालेख यानी स्थापना इसमें लिखा हुआ है। और आगे देखना शेखावाटी जयपुर के प्रमुख मंदिर। तो खाटू श्याम जी का जो मंदिर है ये सीकर में और सीकर में एक और ध्यान करना, सीकर में हर्ष पर्वत भी स्थित है और आभानेरी जो मंदिर है यहाँ पे हर्ष माता का जो मंदिर है ये दौसा में है, ठीक है ना। तो हर्ष माता का मंदिर और हर्ष माता का पर्वत सीकर में हर्ष माता का मंदिर है आभानेरी दौसा। गोविंद जी का मंदिर ये जयपुर में है। अब मुलेला मूर्तियां, मुलेला का मतलब होता है कच्ची आ, कच्चा जो बर्तन होते हैं मिट्टी के जो बने हुए। तो ये राजसमंद जिले के मुलेला गांव के कुम्हारों में विश्व स्तर पर पहचान दिलाई और मिट्टी की मूर्तियों में आग से पकाकर बनाने की जो कला को क्या कहा जाता है? टेराकोटी। अब अगर मिट्टी, कच्ची मिट्टी को अगर पका लेना तो उसे अपन बोलते हैं टेराकोटी। टेराकोटी कहाँ का प्रसिद्ध है? तो मुलेला गांव। मुलेला कहाँ है? राजसमंद। हवेलियों की अगर बात करें तो जैसलमेर में सालिम सिंह, नथमल और पटों की हवेली क्या है? फेमस है, बहुत बार अक्सर एग्जाम में पूछा जा चुका है। छतरियों की बात करें तो मूसी महारानी की छतरी कहाँ पे? ये अलवर में, अस्सी खंभों की छतरी है। ये बख्तावर सिंह की पत्नी मूसी के सादत या फिर समर्थी में विनय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था। और गोपाल सिंह की छतरी ये करौली में, ये याद कर लेना, बहुत बार एग्जाम पूछा जा चुका है। और चौरासी खंभों की छतरी ये बूंदी में, जसवंतथड़ा ये जोधपुर में, ये जसवंतथड़ा राजस्थान का ताजमहल कहा जाता है। और आहड़ ये उदयपुर में है। और बड़ा बाग की छतरियां ये जैसलमेर में है। और सेठों की छतरी ये रामगढ़ में है। और ईश्वर की छतरी ये गेटोर जयपुर में स्थित है। और देवी कुंड सागर ये कहाँ पे है? बीकानेर में। तो ये याद कर लेना, ये सारी सारी छतरियां हैं। ये शाही शमशान कहा जा सकता है क्योंकि ये यहाँ के राजा रजवाड़ों के शाही शमशान आते हैं, जिसमें देखो देवी सागर आ गया या फिर बड़ा बाग आ गया, आहड़ आ गया, ठीक है ना, जसवंतथड़ा जोधपुर, तो ये सारे सारे शाही शमशान थे। ये राजा महाराजाओं को यहाँ पे दफना के उसके ऊपर जो गुदम बनाया जाता था या फिर छतरी बनाई जाती थी। चित्रकला, तो चित्रकला और रंगों की अगर बात करेंगे तो सबसे ज्यादा देखो जयपुर और अलवर में हरे रंगों के चित्र, हरे रंगों का सबसे ज्यादा प्रदर्शन किया गया था वहां पे और काम में लिया गया था। और जोधपुर बीकानेर पीले रंगों के सबसे ज्यादा चित्र बनाने के लिए काम में लिया गया था। और उदयपुर लाल, कोटा नीला, किशनगढ़ सफेद और बूंदी सुनहरे रंगों का इस्तेमाल किया गया था। चित्रों की पृष्ठभूमि देखिए क्या क्या है। तो उदयपुर शैली के अंदर कदम के वृक्ष, किशनगढ़ के लिए केले, क्योंकि यहाँ पे भगवान श्री कृष्ण को समर्पित थे। और ये केले आपको पता है कि भी कलश में अपन जो धार्मिक अनुष्ठान के अंदर काम में लेते हैं। कोटा बूंदी खजूर के वृक्ष, जयपुर अलवर शैली पीपल तथा वटवृक्ष, बीकानेर जोधपुर शैली आम के वृक्ष और उदयपुर हाथी और चकोर पक्षी के लिए यानी फ़ेमस। और नाथद्वारा ये गाय, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है, इसलिए यहाँ की गाय यहाँ पे सबसे ज्यादा चित्र उकेरे गए हैं। जयपुर अलवर शैली मोर व घोड़े, किशनगढ़ शैली फ़ेमस है, बहुत फ़ेमस है, मोस्ट इंपोर्टेड बनी ठनी में नारी सौंदर्य को चिन्हित करता है। और आमेर, जयपुर और जोधपुर, बीकानेर यहाँ मुगल शैली का भी प्रभाव रहा है। तो इस सेशन में बस इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।